आज ही Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, PHYSICS और Biology Doubts का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत Video Solution पाओ। Download now.
Hi everyone. The question is three ships A, B, C are in motion. The motion of A as seen by B is with speed B towards the northeast. The motion of B as seen by C with speed B towards the northwest direction. Then as seen by A, C will be moving towards. Okay, so in this question देखो बच्चों क्या गिवन है कि थ्री शिप्स हैं यहाँ पे हमारे A, B और C और तीनों के तीनों किसमें है motion में है। ओके, और यहाँ पे देखो क्वेश्चन में क्या बोला कि द motion of A जो है शिप का एज सीन बाय B जो देख रहा है with speed B towards the north east direction. Okay, the motion of B जो है एज सीन बाय C जो है यहाँ पे ओके, uh, okay, जो B है सिर्फ उसका जो motion है जो कि C देख रहा है उसका स्पीड कितना है V है towards the north west direction. Okay, तो यहाँ पे हमें बताना है कि then as seen by A. Okay, तो यहाँ पे A जो देखेगा C will be moving towards, तो बताना है कि C कहाँ मूव कर रहा है। ओके, तो यहाँ पे देखो पहले डायरेक्शन ड्रॉ कर लेते हैं। ओके, इस क्वेश्चन को सॉल्व करने से पहले यहाँ पे हम क्या करते हैं कि डायरेक्शन ड्रॉ कर लेते हैं। ओके, तो इन मैप में अगर डायरेक्शन की बात करें देखो बच्चों तो यहाँ पे ये डायरेक्शन होता है अपना नॉर्थ। ओके, ये नॉर्थ डायरेक्शन होता है और इधर होता है साउथ डायरेक्शन और इधर होता है अपना ईस्ट और इधर होता है अपना वेस्ट। ओके, तो ये हो गई अपनी डायरेक्शन। ओके, तो सिंपली यहाँ पे देखो इन दिस क्वेश्चन क्या गिवन है कि there the ships A B C are in motion. Okay, तो यहाँ पे बच्चों तीन शिप्स गिवन है ए बी एंड सी और तीनों के तीनों किसमें है motion में है। ओके, और यहाँ पे जो motion है ए शिप का, okay, the motion of A as seen by B जो हो रहा है यहाँ पे हमारा, तो उसका स्पीड कितना है वी है towards the north east direction. Okay, किस डायरेक्शन में नॉर्थ ईस्ट डायरेक्शन में। ओके, तो यहाँ पे देखो नॉर्थ ईस्ट डायरेक्शन अपना ये हो गया, तो यहाँ पे वेलोसिटी ऑफ ए जो होगा विद रेस्पेक्ट टू वी, क्योंकि यहाँ पे वी देख रहा है। ओके, तो वी ए वी का जो डायरेक्शन होगा, ओके, मतलब कि शिप का जो डायरेक्शन होगा इस डायरेक्शन में होगा। ओके, तो ये डायरेक्शन हो जाएगी अपनी वी ए वी, मतलब कि velocity of A with respect to V. Okay, तो ये नॉर्थ ईस्ट डायरेक्शन में यहाँ पे हमारा शिप जो है द motion of ए जो है वो इस डायरेक्शन में है। ओके, तो बी यहाँ पे देख रहे हैं तो velocity of A with respect to V यहाँ से देखो बच्चों कितना आ जाएगा। इसको मैं सिंपली क्या लिख सकता हूँ, velocity of A minus of velocity of V, ये लिख सकता हूँ। ओके, ये लिख सकता हूँ मैं यहाँ पे। और यहाँ पे देखो वी ए वी का नॉर्थ ईस्ट डायरेक्शन ये हो गया, इस डायरेक्शन में अपना जो motion है ए का शिप का वो इस डायरेक्शन में नॉर्थ ईस्ट डायरेक्शन में ऐसे मूव कर रहा है। ओके, तो नॉर्थ प्लस ईस्ट, यहाँ पे देखो नॉर्थ और ईस्ट के बीच में कितने डिग्री का एंगल होता है, ये एंगल होता है मेरा 90 डिग्री। ओके, तो ये एंगल कितना हो गया, ये एंगल हो गया बच्चों 45 डिग्री। ओके, तो यहाँ से देखो जो शिप ए है, यहाँ पे जो शिप ए है उसका motion जो B देख रहा है तो यहाँ पे वेलोसिटी ऑफ ए बी यहाँ से मेरा कितना आ जाएगा, इसको मैं लिख सकता हूँ velocity of A minus of velocity of B. Okay, और ये किसके इक्वल होगा, यहाँ पे देखो ये हो जाएगा, तो यहाँ पे देखो इसके दो कंपोनेंट हो जाएँगे इस वी ए वी के। ओके, तो यहाँ पे V A cos 45 degree, okay, और V A V, V A V sine 45 degree. Okay, तो यहाँ पे देखो इसके दो कंपोनेंट हो जाएँगे, एक कंपोनेंट कोस का हो गया, मतलब कि एक इसका हॉरिजॉन्टल कंपोनेंट होगा और एक वर्टिकल कंपोनेंट होगा। ओके, तो सिंपली यहाँ से मैं लिख सकता हूँ इसको क्या, इसको लिख सकते हैं बच्चों, ये हो जाएगा, लेट सपोज, और वेलोसिटी कितना के बनता है, we velocity से ये मूव कर रहा था। ओके, तो सिंपली ये आ जाएगा v cos 45 degree, okay, I cap, और जे में भी हम मूव करेगा तो ये आ जाएगा v sine 45 degree J cap. ठीक है बच्चों, तो यहाँ से देखो बच्चों क्या आएगा, V A V is equal to कितना आ जाएगा, इसको मैं लिख सकता हूँ v y under root two I cap, और इसको लिख सकता हूँ v y under root two J cap. Okay, तो ये हो गया बच्चों अपना वी ए वी, मतलब कि जो वेलोसिटी ए है, मतलब कि जो ए शिप है उसका वेलोसिटी we गिवन था with respect to V. Okay, क्योंकि वी देख रहा है तो towards the north east direction. Okay, तो ये होता है बच्चों अपना नॉर्थ ईस्ट डायरेक्शन। अब आगे लिखा है कि द motion of V जो है, ओके, motion of V जो है यहाँ पे अपना as seen by C, okay, वो किस डायरेक्शन में है अपना, वो डायरेक्शन में है नॉर्थ वेस्ट डायरेक्शन में, मतलब कि इस डायरेक्शन में। तो लेट्स सी कि यहाँ पे देखो बच्चों ये हो गया अपना जो motion है वी का, ओके, और वो भी उसका स्पीड भी कितना गिवन है, v गिवन है। ओके, वेलोसिटी कितना गिवन है, v गिवन है। ओके, और यहाँ पे देखो velocity of v with respect to c यहाँ से हमारा बच्चों कितना आ जाएगा, इसको मैं लिख सकता हूँ v b minus v c, ये लिख सकता हूँ यहाँ से। ओके, तो v v c यहाँ से बच्चों कितना आ जाएगा, इसको मैं लिख सकते हैं v b minus of v c, ये लिख सकते हैं। ओके, और सिंपली यहाँ से भी इसके दो कंपोनेंट हो जाएँगे, एक हॉरिजॉन्टल कंपोनेंट बच्चों ये इसका हॉरिजॉन्टल कंपोनेंट हो गया और ये इसका वर्टिकल कंपोनेंट हो गया। ओके, तो सिंपली यहाँ से इसको भी मैं लिख सकता हूँ V V C that will be equal to कितना आ जाएगा, ये आ जाएगा simply V Y under root two I cap, और यहाँ पे देखो ये आ जाएगा, अ, V Y under root two I cap, और यहाँ पे देखो ओके, और यहाँ से ये कितना आ जाएगा, इसकी डायरेक्शन सी की अगर डायरेक्शन देखेंगे यहाँ पे, ओके, तो ये डायरेक्शन आ जाएगी minus of V Y under root two J cap. Okay, ये आ जाएगा यहाँ से।
ओके, सो नाउ ये आ गया बच्चों अपना VVC। नाउ अब यहाँ पे देखो बच्चों, हमें क्या बताना है, हमें बताना है the as seen, then as seen by A, C will be moving towards. Okay, तो VCA देखना है यहाँ पे हमारा क्या होगा। ओके, तो VCA को देखो क्या लिख सकते हैं, velocity of C with respect to A, यहाँ से हमारा कितना आ जाएगा बच्चों, ये आ जाएगा VC minus of VA। Okay, ये आ जाएगा, और ये इक्वेशन हो गया अपना सेकंड। तो फर्स्ट और सेकंड इक्वेशन से हम देख पा रहे हैं यहाँ पे कि हमें क्या निकालना है, VC minus VA निकालना है। ओके, VC minus VA यहाँ पे हमें कैलकुलेट करना है। ओके, तो सिंपली यहाँ पे अगर हम इन दोनों इक्वेशन को ऐड कर देते हैं, इक्वेशन फर्स्ट और सेकंड को, तो यहाँ से देखो क्या निकलेगा, ये VA minus VB है और ये VB minus VC है। ओके, तो यहाँ से सिंपली क्या आ जाएगा, VA minus VC। Okay, तो सिंपली यहाँ से पहले VAC देख लेते हैं। VAC मतलब कि वेलोसिटी ऑफ A जो है विद रेस्पेक्ट टू C यहाँ पे बच्चों कितना आ जाएगा, वो सिंपली आ जाएगा VA minus of VC। Okay, कितना आ जाएगा VA minus VC। तो यहाँ से VAC बच्चों कितना आ जाएगा from equation first and second से अगर हम देखेंगे तो यहाँ से देखो बच्चों कितना आएगा, ये, ये आ जाएगा one, uh, V by root two I cap, और माइनस करेंगे तो ये प्लस हो जाएगा, आई कंपोनेंट यहाँ पे कैंसिल आउट हो जाएगा, सिंपली क्या आ जाएगा टू टाइम्स हो जाएंगे ये V by root two J cap के इक्वल। ओके, तो VAC यहाँ पे देखो जो हमें क्या देखना है, हमें देखना है किसका, हमें देखना है then as seen by A C will be moving towards, तो बताना कि C कहाँ मूव करेगा। ओके, तो यहाँ से देखो क्या हो रहा है कि VAC मतलब कि velocity of A with respect to C हमें मिल गया। अब हमें क्या देखना है, velocity of C with respect to A, तो ये कितना आ जाएगा, जस्ट इसका रिवर्स हो जाएगा minus of two V by root two J cap. Okay, तो बच्चों यहाँ पे देखो ये कितना आया, two V by root two तो कांस्टेंट है, वेलोसिटी इतना वेलोसिटी होगा उसका, और जे कैप का मतलब हो गया माइनस जे कैप का मतलब होता है बच्चों यहाँ पे minus Y direction. Okay, minus Y direction अगर मैं इसको एक्स एक्सिस मान लूं, इसको वाई एक्सिस मान लूं, ओके, तो नीचे की डायरेक्शन क्या आ रही है, माइनस वाई एक्सिस आ रही है। ओके, और नीचे क्या एज्यूम किया है हमने, साउथ डायरेक्शन। ओके, तो यहाँ पे जो सी मूव करेगा वो कौन सी डायरेक्शन में मूव करेगा बच्चों, साउथ डायरेक्शन में। ओके, जो ए देखेगा कि वो कहाँ जा रहा है, कि साउथ की डायरेक्शन में जा रहा है। ओके, तो यहाँ पे C will be moving towards south. तो यहाँ से बच्चों अपना जो सेकंड ऑप्शन है will be the correct option for this question. I hope you like this video and thank you so much for watching.
Class 6 से 12 से लेके NEET, I I T, JEE mains और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400 400 400 पर।